हेलो एवरीवन, आज जो हम लोग टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं उसका नाम है Multiplexer and demultiplexer. ओके, तो हम लोग इस टॉपिक को सेपरेटली पढ़ेंगे, Multiplexer को अलग पढ़ेंगे और demultiplex को अलग पढ़ेंगे। तो इस लेक्चर में मैं मेनली Multiplexer को एक्सप्लेन करूंगा कि Multiplexer है क्या और इसका डिजिटल सर्किट डिज़ाइन में क्या यूज़ है, क्यों इसको हम लोग पढ़ रहे हैं। ओके, तो सबसे पहले इसका बेसिक डेफिनेशन जो है मैं उसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। थोड़ा सा ये मैंने ऊपर में बेसिक डेफिनेशन इसका कवर किया है। तो इसमें क्या कहता है कि Multiplexer क्या है, एक वर्सेटाइल, वर्सेटाइल कॉम्बिनेशन सर्किट है। ठीक है, मतलब इसका बहुत ज़्यादा यूज होता है, which is widely used in most of the digital circuit design. क्या है डिजिटल सर्किट डिजाइन जो आजकल हो रहा है सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा क्या होता है, Multiplexer का आजकल बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है। आगे बढ़ते हैं, इसको क्या कहते हैं, it can be used as universal logic gate. क्यों? पहला इसका यूज सबसे ज़्यादा क्या है कि इसका इस्तेमाल Multiplexer का हम लोग किसी भी लॉजिक गेट को डिजाइन करने में कर सकते हैं। जैसे नैंड एंड नॉर के बारे में मैंने एक लेक्चर बताया, बनाया है कि नैंड एंड नॉर गेट को यूनिवर्सल लॉजिक गेट क्यों कहते हैं। वैसा ही हम लोग लास्ट में पढ़ेंगे, यानी इस लेक्चर के बाद वाले लेक्चर में पढ़ेंगे कि you MUX को हम लोग यानी Multiplexer को किस तरह से हम लोग यूनिवर्सल लॉजिक गेट की तरह यूज कर सकते हैं। Okay, it is also known as data selector, many to one circuit, parallel to serial converter. इसका दूसरा दूसरा नाम है डिफरेंट डिफरेंट, शॉर्टकट में इसको MUX कहते हैं। ओके, लेकिन इसका दूसरा नाम क्या है, डेटा सेलेक्टर। यानी क्या करता है, ये मल्टीपल इनपुट लाइन से किसी एक इनपुट लाइन का डेटा सेलेक्ट करता है और आउटपुट में भेज देता है, इसीलिए इसको कहते हैं डेटा सेलेक्टर। ठीक है, many to one, many to one का मतलब क्या हुआ है, इसमें इनपुट जो होता है ढेर सारा होता है, मेनी, और आउटपुट क्या होता है, वन। तो इसीलिए मेनी यानी नंबर ऑफ इनपुट में से एक इनपुट सेलेक्ट करता है और आउटपुट में पास कर देता है। पैरेलल टू सीरियल कन्वर्टर भी कहते हैं इसको, और वेव फॉर्म जनरेटर भी कहते हैं। इसके बारे में हम लोग आगे देख सकते हैं। ओके, चलते हैं आगे। तो देखिए सबसे पहला चीज क्या है कि इसके बारे में जो वो ऊपर जो पढ़ा हम लोग को क्या फिजिकल डेफिनेशन है, बेसिक डेफिनेशन है। अब इसका फंक्शनल देखते हैं कि ये कैसा होता है, क्या क्या चीज में मेन होता है और कैसे कैसे इसको एक्सप्लेन करते हैं। तो सबसे पहला काम, there are two to the power n input line. Okay, तो Multiplexer में इनपुट लाइन कितना होता है, two to the power n, और आउटपुट लाइन कितना होता है, आउटपुट एक होता है, सिंगल, सिंगल आउटपुट लाइन। ठीक है, साथ में इसमें एक और चीज होता है जिसको कहते हैं सेलेक्ट लाइन। सेलेक्ट लाइन कितना होता है, अगर two to the power n input line है तो सेलेक्ट लाइन एन होगा। सेलेक्ट लाइन कितना होगा, n, n is the select line. Okay, यही लिखा हुआ है, there are two to the power n input lines where n is the select line whose bit combination determine which input is selected and having single output line. Okay, कह रहा है कि एन क्या बताता है कि कौन सा input two to the power n में से सेलेक्ट होगा आउटपुट में जाने के लिए। आउटपुट कितना है, आउटपुट तो एक ही है सिंगल, तो आउटपुट में कौन सा इनपुट सेलेक्ट होकर जाएगा वो सेलेक्ट लाइन डिसाइड करेगा।
ओके, तो हम लोग आते हैं इसके ब्लॉक डायग्राम के ऊपर और कैसे ये वर्क करता है इसके ऊपर बात करने के लिए। तो सबसे पहला देखते हैं एक एग्जाम्पल, ये कहलाता है two is to one mux. इसको टू इज टू वन लिखें या कहीं कहीं पे आपको लिखा हुआ मिलेगा two into one. Okay, same चीज है, टू इज टू वन का है या टू इंटू वन का है, बात एक ही है। इसको हम ऐसा लिख सकते हैं two to the power one is to one. Okay, one क्या है, देखिए अब हम लोग ये पढ़ा था अभी ऊपर में डेफिनेशन पढ़ा ना कि two to the power N में एन क्या है, सेलेक्ट लाइन है, और two to the power N ये टोटल क्या है, इनपुट है, और आउटपुट कितना होता है, सिंगल। तो देखिए यहाँ पे बात करते हैं वही two to the power one का मतलब कितना, दो, तो दो इसका इनपुट रहेगा, ये एन है वन, तो एक इसका सेलेक्ट लाइन रहेगा, और ये बताएगा आउटपुट, ये कितना है वन आउटपुट रहेगा। ओके, तो ये तीन चीज बता रहा है। पहला ये वाला बताएगा इनपुट, टोटल इनपुट कितना है, ये ऊपर में जो एन बता रहा है वो बताएगा कि सेलेक्ट लाइन कितना है, और ये बताएगा कि आपका आउटपुट कितना है। तो हमेशा Multiplexer में आउटपुट एक होगा, ठीक है। Demultiplexer उल्टा होता है, इसका हम लोग बाद में बात करेंगे। तो अभी Multiplexer समझ रहे हैं तो सिर्फ समझिए कि इनपुट क्या होता है, two to the power N होता है, आउटपुट क्या होता है, वन होता है, सेलेक्ट लाइन वेरी करेगा two to the power N, यानी एन जितना रहेगा उतना ही सेलेक्ट लाइन होगा। अभी वन है तो ये वन सेलेक्ट लाइन होगा। देखिए तो two is to one mux ये बन गया, ये इसका इनपुट है, दो input, two to the power one मतलब दो, तो दो इनपुट हो गया, टू टू the power one यानी वन सेलेक्ट लाइन है तो सेलेक्ट लाइन यहाँ दिखा देगा, S, S is the select line. Okay, और एक आउटपुट है तो एक आउटपुट दिखा देगा। ये इनपुट साइड, ये आउटपुट साइड और ये सेलेक्ट लाइन। सेलेक्ट लाइन क्या करता है, सबसे ये इनपुट आउटपुट तो आपको समझ में आ रहा होगा आसानी से कि ये इनपुट क्या है, जो इनपुट देंगे उसका कॉम्बिनेशन होकर आउटपुट में आएगा। ये सेलेक्ट लाइन फिर क्या कर रहा है, सेलेक्ट लाइन एक तरह कह सकते हैं कंट्रोलिंग इनपुट है ये, ठीक है। ये कंट्रोल करता है, किसको कंट्रोल करता है, इनपुट को, यानी कौन सा इनपुट सेलेक्ट होके यहाँ आउटपुट में जाएगा ये सेलेक्ट लाइन डिसाइड करेगा, ठीक है। अगर इसका इंटरनल सर्किटरी देखें हम लोग तो इंटरनल सर्किटरी, स्विचिंग सर्किटरी इस तरह का होता है, ठीक है। यानी आई जीरो पे इनपुट आ रहा है, I one पे दो पे इनपुट आ रहा है, लेकिन कौन इनपुट पास होगा आउटपुट में, यहाँ पे आउटपुट है, ठीक है। तो कौन इनपुट पास होगा आउटपुट में ये स्विच डिसाइड करेगा। अगर स्विच यहाँ पे कनेक्ट हो गया तो आई जीरो पास होगा, अगर स्विच यहाँ कनेक्ट हो गया तो I one पास होगा। तो यही स्विचिंग जो है ये सेलेक्ट लाइन है, ठीक है। तो ये स्विचिंग क्या करेगा, जब ये स्विचिंग जीरो देगा तो ये आई जीरो को पास करेगा ऊपर वाले को, ओके। जब ये वन होगा तो ये क्या करेगा, I one को पास करेगा। यानी जब ये जीरो होगा तो ये स्विच यहाँ कनेक्ट हो जाएगा। एस जब जीरो होगा, एस जब जीरो होगा तो ये वाला स्विच कहाँ कनेक्ट हो जाएगा, यहाँ कनेक्ट हो जाएगा, आई जीरो पास होने लगेगा। और एस जब वन होगा तो ये वाला स्विच यहाँ कनेक्ट हो जाएगा और क्या पास होगा, I one पास होगा, ओके। तो ये आपको स्विचिंग सर्किट समझ में आ रहा होगा Multiplexer का, किस तरह से ये स्विचिंग काम करता है और किस तरह से ये इनपुट को पास करता है। आई जीरो I one मैंने यहाँ पे दिखा दिया है, एस ये सेलेक्ट लाइन यहाँ दिखाया, आउटपुट यहाँ दिखाया, और ये अंदर में बॉक्स में लिख दिया two is to one mux पढ़ रहे हैं हम लोग। ये इनपुट साइड है, ये आउटपुट साइड है, ये सेलेक्ट लाइन साइड है, ओके। सब लिखा हुआ है क्लियरली। आगे बढ़ते हैं।
देखिए y equal to ये इसका अगर हम सेलेक्ट ये आउटपुट का लिखें, सॉरी आउटपुट का अगर हम कहें कि Boolean expression लिखिए आउटपुट का, तो ये सेलेक्ट लाइन के कॉम्बिनेशन से चल रहा है कि सेलेक्ट लाइन जीरो वन पे डिपेंड करता है कौन सा इनपुट पास करेगा। तो ये Boolean expression कैसे लिखाएगा, पहली बार में ये क्या होगा, बार होगा कॉम्प्लीमेंट के फॉर्म में लिखाएगा, और दूसरी बार क्या होगा, अनकॉम्प्लीमेंट। जब बार होगा मतलब ये जीरो होगा, और एक बार क्या हो सकता है, ये वन हो सकता है। तो एक बार ये एस बार होगा और दूसरी बार ये एस होगा। तो एस बार जब होगा तो क्या पास करेगा, आई जीरो को पास करेगा, तो ये लिखाएगा S bar I zero plus, जब ये वन होगा तो क्या पास करेगा, I one को, तो S into I one. Okay, तो ये ओवरऑल क्या लिखाएगा इसका, ये आउटपुट का एक Boolean expression अगर देखेंगे हम लोग Multiplexer का, तो क्या लिखाएगा, S bar I zero plus S I one. Okay, तो ये ट्रूथ टेबल से भी हम लोग बना सकते हैं। ट्रूथ टेबल सिंपली बना लेते हैं, सिंपल उसी से लिखा हुआ ये चीज है कि ये सेलेक्ट लाइन का हो सकता था और ये क्या हो जाता आपका आउटपुट का हो जाता, सॉरी इनपुट का हो जाता है। इनपुट कौन सा सिलेक्ट होगा, तो सेलेक्ट लाइन अगर जीरो सेलेक्ट होगा तो क्या हो जाएगा, ये आई जीरो को लेगा, और ये अगर वन हो जाएगा तो क्या लेगा, ये I one को लेगा, इसके अकॉर्डिंग पास करेगा तो ये क्या हो जाएगा, एस बार आई जीरो और एस आई वन हो जाता। ठीक है, यही चीज आ जाता है यहाँ पे। क्लियर, आगे चलते हैं। देखिए two is to one mux का अगर हम लॉजिकल डायग्राम बनाएं, लॉजिकल डायग्राम मतलब लॉजिक गेट को यूज करके अगर डायग्राम देखें, जो स्विचिंग यहाँ पढ़ रहे थे, ये स्विचिंग सर्किट था, ये लॉजिकल डायग्राम देखें तो ऐसा बनेगा लॉजिकल डायग्राम। लॉजिकल डायग्राम क्या बताता है कि देखिए सिंपली इसमें क्या दो एंड गेट है, एक और गेट है। तो एंड और ये सब मैंने कहा कि पहले ही मैंने एक लेक्चर बना रखा है लॉजिक गेट का, लॉजिक गेट जरूर पढ़ लीजिएगा क्योंकि हर जगह काम आएगा, मैंने बार बार कहा है, उसको जरूर देख लीजिए, उससे आपको क्या होगा, सारा आगे का Digital Electronics समझने में आसानी हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ देखिए ये क्या दिखा रहा है, ये यहाँ पे सेलेक्ट लाइन है एस, ठीक है, जो not gate से होते हुए पास कर रहा है, और एक में ये डायरेक्ट कनेक्ट है। ठीक है, एक एंड गेट में ये not gate से पास कर रहा है और एक एंड गेट में ये डायरेक्ट कनेक्ट है। दूसरा इनपुट क्या है, हर एंड गेट का दो इनपुट है, एक इनपुट आपके इनपुट टर्मिनल से कनेक्ट है आई जीरो से और ये I one से, लेकिन दूसरा इनपुट क्या है, सेलेक्ट लाइन से दोनों कनेक्ट है। सेलेक्ट लाइन इन दोनों को कंट्रोल कर रहा है, कंट्रोल कर रहा है मतलब कि आई जीरो पास करेगा कि I one पास करेगा, कौन आउटपुट पे जाएगा, ये सेलेक्ट लाइन कंट्रोल कर रहा है। कैसे, अगर ये जीरो कर देंगे, जीरो कर देंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये होते हुए यहाँ जीरो आने लगेगा। ठीक है, और जबकि ऊपर में क्या जाएगा जीरो, ये not gate से पास करेगा तो यहाँ क्या आएगा, वन आएगा। ठीक है, तो एंड गेट में यहाँ पे अगर जीरो आ गया, एक इनपुट अगर जीरो हो गया तो दूसरा इनपुट कुछ भी रहे, दूसरा इनपुट क्या I one है, कुछ भी रहे, ये क्या देगा, जीरो ही देगा, ये जीरो देगा, मतलब यहाँ पे और गेट में जो आएगा ये वाला टर्मिनल जीरो हो जाएगा। तो अब क्या है, और गेट को इंतजार रहेगा इस इनपुट का, क्योंकि इसमें तो ऑलरेडी जीरो है, कुछ है ही नहीं, तो जो यहाँ पे आएगा उसी को पास करेगा। तो अब देखिए इसमें एस बराबर जीरो होने पे ये क्या हो जाएगा, यहाँ वन आ जाएगा, वन आ जाएगा तो जो भी इनपुट यहाँ होगा उसको वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, आई जीरो वन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा, I one देगा, और यहाँ पे क्या आएगा, I one आएगा, और I one zero के साथ ऐड होगा, ऐड होने का मतलब और गेट है, तो ये क्या हो जाएगा, I one plus zero, यानी क्या आएगा, I one.
समझ में आया बात को, क्या कह रहे हैं? सॉरी ये I one नहीं है, ये आई जीरो ना ऊपर वाला, ये आई जीरो है, ये आई जीरो है, सॉरी आई जीरो, नीचे वाला I one है, ऊपर वाला आई जीरो। तो ये आई जीरो यहाँ से होते हुए आई जीरो कहाँ आएगा, आउटपुट में आएगा। तो ये क्या देखा हम लोग कि सेलेक्ट लाइन को अगर जीरो कर रहे हैं तो कौन सेलेक्ट हो रहा है, आई जीरो यहाँ आउटपुट में आ रहा है। वैसे ही अगर सेलेक्ट लाइन को वन करेंगे तो I one पास होते हुए यहाँ I one आएगा। कैसे करके देख लें, वन करेंगे तो यहाँ वन हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, ठीक है। और ये वन क्या कर देगा, इसको जीरो करेगा क्योंकि वन not gate से पास करेगा तो यहाँ क्या हो जाएगा, जीरो। जब ये जीरो हो जाएगा तो आई जीरो जीरो से मल्टीप्लाई होता है, यहाँ क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। और ये जीरो यहाँ से होते हुए जाएगा तो ये और गेट में इसका कोई काम ही नहीं रहेगा, इस वाले इनपुट टर्मिनल में जीरो है तो मतलब कोई मतलब नहीं। अब इसका इसको इंतजार रहेगा, यहाँ वन आएगा तो ये वन आएगा, ये I one से मल्टीप्लाई होगा तो ये कितना हो जाएगा, I one हो जाएगा, ये I one यहाँ आएगा और I one यहाँ पास होके आउटपुट में क्या देगा, I one plus zero यानी I one. तो देख रहे हैं किस तरह से कि अगर सेलेक्ट लाइन जीरो होता है तो आई जीरो पास करता है, और सेलेक्ट लाइन अगर वन होता है तो I one पास करता है। तो बेसिकली ये आपको समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा मेरे ख्याल से, बहुत ही बेसिक चीज था, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ सकते हैं इसके अलावा, ठीक है, ओके। ये अब हम लोग two is to one mux पढ़ लिया, उसका लॉजिकल डायग्राम देख लिया, स्विचिंग सर्किट डायग्राम देख लिया, कैसे सेलेक्ट लाइन वर्क कर रहा है ये सारा चीज देख लिया। तो अब हम लोग बढ़ेंगे four is to one mux, आगे बढ़ते हैं। तो four is to one mux को क्या लिख सकते हैं, two to the power two is to one, जैसे उसमें लिखा था two to the power one is to one. तो ये क्या बताएगा, two to the power two मतलब ये इनपुट बताता बताया, ये आउटपुट बताता है और ये सेलेक्ट लाइन बताता है। तो आपका इनपुट कितना हो जाएगा four, two to the power two का मतलब फोर, सेलेक्ट लाइन कितना हो जाएगा दो, और आउटपुट कितना हो जाएगा एक। तो यहाँ लिख दिया भाई सेलेक्ट लाइन दो, इनपुट चार, आउटपुट एक, ठीक है। अब MUX में ऐसे भी आउटपुट क्या होता है मालूम है, फिक्स होता है, वन होता है। इनपुट क्या होगा, two to the power n होगा, और आउटपुट सेलेक्ट लाइन क्या होगा, एन होगा। वो चीज बार बार बोल रहा हूं मैं, उसके हिसाब से बैठाइएगा, अपने आप हो जाएगा। तो ये four is to one one mux बन सकता है ऐसा। सेलेक्ट लाइन कितना हो गया यहाँ पे दो, तो दो सेलेक्ट लाइन दे दिया, एक एस वन एक एस जीरो, ठीक है। इनपुट कितना हो गया चार, तो चार इनपुट है, zero, I zero, I one, I two, I three, चार इनपुट। आउटपुट कितना है एक, तो एक आउटपुट। तो ये हो गया four is to one mux, okay. आगे चलते हैं हम लोग। अगर वैसे ही ट्रूथ टेबल लिखें four is to one mux का ट्रूथ टेबल, तो कैसा लिखा है truth table four is to one mux का, जैसे हम लोग टू is to one का लिखा वैसे ही फोर is to one का सेलेक्ट लाइन पहले कर लेते हैं। ये सेलेक्ट लाइन है, ये आउटपुट है। तो पहला क्या हो सकता है, जीरो जीरो हो सकता है, फिर zero one, one zero, one one, ये तो बेसिक मालूम है। जीरो जीरो होगा तो क्या सेलेक्ट होगा, I zero, zero one select होगा तो क्या होगा, I one आएगा, वन जीरो होगा तो आई टू, और वन वन होगा तो I three. इसका आउटपुट एक्सप्रेशन लिखना होगा तो कैसे लिखेंगे, जीरो जीरो के लिए क्या होता है, बार होता मालूम है, S one bar S zero bar, I zero select होगा, ओके। जब ये दोनों होगा S one bar S zero होगा तो I one select होगा, सेम चारों का लिखा गया। ये ट्रूथ टेबल किसका है, four is to one mux का, यानी स्विचिंग सर्किट पर डिपेंड करेगा कि स्विचिंग क्या है। स्विचिंग जैसे ही चेंज करेगा वैसे ही आपका आउटपुट चेंज करेगा, कोई एक आउटपुट आएगा, ओके, क्योंकि आउटपुट लाइन कितना होता है Multiplexer में, एक ही होता है, इसीलिए, ओके।
Implementation of higher order mux by using lower order mux. ये एक ऐसा टॉपिक है, यहाँ ये जो टॉपिक देख रहे हैं ये ऐसा टॉपिक है जो गेट में बहुत ज्यादा पूछा जाता है, गेट के एग्जाम में। ओके, ये मैंने इसीलिए यहाँ पे इंक्लूड कर दिया है ताकि आपको ये समझ में आए। बहुत बेसिक चीज है, बहुत छोटा सा चीज है, लेकिन गेट में बहुत ज्यादा ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है। कहता है कि बताइए कि हाउ मेनी, ठीक है, how many two is to one mux required for implementing four is to one mux. यानी कि four is to one mux आपको बनाना है तो कितना two is to one mux चाहिए, कितने two is to one mux को यूज करके आप four is to one mux बना सकते हैं। तो ये गेट में इस तरह से पूछा जाता है, बड़ा बड़ा करके। ये तो बहुत छोटा चीज है, बड़ा बड़ा करके क्वेश्चन पूछा जाएगा, वो मैं आगे बताऊंगा ट्रिक्स याद रखने के लिए, कैसे याद रखेंगे और कैसे इंप्लीमेंट करेंगे। ओके, तो अभी देखते हैं। तो देखिए हमको two is to one use करना है तो टू इज टू वन एक बनाया, एक बनाया यहाँ टू इज टू वन, एक यहाँ टू इज टू वन बनाया, इसको कनेक्ट कर दिया। देखिए यहाँ इनपुट कितना हो गया, इसका दो इनपुट, इसका दो इनपुट, तो टोटल इनपुट कितना हो गया, वन टू थ्री फोर, चार इनपुट हो गया। आउटपुट कितना हुआ, फाइनल आउटपुट ये है, एक आउटपुट है। सेलेक्ट लाइन कितना हो गया, सेलेक्ट लाइन एक यहाँ एक यहाँ, दो सेलेक्ट लाइन है। तो अभी हम लोग पढ़ा, अभी ऊपर में पढ़ा ना कि four is to one mux जब बनाते हैं तो two to the power two is to one लिखते हैं इसको। तो इसमें क्या बता था, चार इनपुट होगा, तो यहाँ चार इनपुट हो गया, चारों। दो सेलेक्ट लाइन होगा तो दो सेलेक्ट लाइन हो गया, एक आउटपुट होगा तो एक आउटपुट हो गया। तो ये ओवरऑल क्या है, कंबाइंड रूप से क्या कहलाएगा, ये कंबाइंड रूप से कहलाएगा four is to one mux. जबकि ये बना हुआ किससे है, टू इज टू वन को यूज करके बना हुआ है। समझ में आया बात? तो two is to one mux को यूज करके four is to one mux कैसे बन गया, देखा हम लोग यहाँ पे फिगर में। अब बताइए कि कितना two is to one mux लगा, तो एक यहाँ एक यहाँ एक यहाँ, टोटल तीन two is to mux one को यूज करना पड़ा किसको बनाने के लिए, four is to one mux को बनाने के लिए। ठीक है, तो ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बोलता है सीधे कि how, how many two is to one mux required for implementing four is to one mux. Okay, यानी कितना two is to one mux चाहिए अगर हमको four is to one mux बनाना है तो। तो इसका एक शॉर्टकट तरीका मैं बता रहा हूं कि कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे नंबर ऑफ रिक्वायर्ड मक्स। ठीक है, अगर आपको बेसिक समझना है तो ये मैंने एक नोट बना के यहाँ लिख दिया है, लेकिन मैं यहाँ बना बता रहा हूं कि कैसे करना है। ओके, जैसे मान लीजिए four is to one mux बनाना है आपको, sorry four is to one mux use करना है और बनाना क्या है, sixteen is to one mux को बनाना है। तो क्या करेंगे, सिंपली पूछा जा रहा है कितना four is to one mux use होगा sixteen is to one mux को बनाने में। तो आप अपने कॉन्सेप्ट से अगर सोचेंगे तो बनाते रहेंगे, अरेंज करते रहेंगे, करते करते लास्ट में ले जाएंगे। लेकिन एक शॉर्टकट तरीका ये है कि ये जो इनपुट लाइन है, इसका input line two to the power n है, हमेशा two to the power n वाले टर्मिनल को देखेंगे। Two to the power n वाला टर्मिनल ये दोनों है, इन दोनों को आपस में डिवाइड करेंगे, इन दोनों को आपस में डिवाइड करेंगे तो कैसा हो जाएगा, तो सोलह डिवाइड बाई चार, तो कितना आया काटने के बाद, चार चौके सोलह, चार आया।
अब क्या ये चार को लिख लेंगे यहाँ पे चार प्लस, फिर ये जो चार बचा उसको फिर से इसे नीचे वाले से डिवाइड करेंगे, जितना बचता जाएगा बार बार उसको नीचे वाले से डिवाइड करते जाएँगे, कंसेक्यूटिव डिवीजन। तो चार को चार से काटेंगे वन, वन आया, यानी पहली बार में चार आया, दूसरी बार में वन आया, तो four plus one that is कितना फाइव। यानी सोलह इस टू वन मक्स अगर बनाना है by using four is to one mux तो कितना लगेगा, चार इस टू वन मक्स, पांच लगेगा टोटल। यही चीज यहाँ के फोर प्लस वन फाइव। ओके, वैसे ही देखें two is to one, eight is to one बनाना है अगर, यानी कि टू इस टू वन को यूज करके आपको एट इस टू वन बनाना है, तो डिवाइड कीजिए सिंपली, तो कैसा हो जाएगा एट डिवाइड बाई टू, फिर क्या करेंगे इसको काटने के बाद कितना आएगा दो चौके आठ हो जाएगा, फिर फोर डिवाइड बाई टू, फिर क्या करेंगे ये कटेगा दो दूनी चार, फिर टू डिवाइड बाई टू, कब तक करना जब तक वन ना आ जाए, वन, तो कितना आ गया four plus two plus one, तो कितना हो गया सेवन, ये यहाँ सेवन। ठीक है, I hope ये सब बेसिक चीज समझ में आ रहा होगा आप थोड़ा थोड़ा। अब देखिए आगे फोर इस टू वन को यूज करके sixty four is to one बनाना है, फिर से वैसे ही डिवाइड कीजिए कंसेक्यूटिव, तो पहली बार में सोलह बार में कटेगा चौसठ, सोलह चौके चौसठ, फिर चार बार में सोलह कटेगा चार चौके सोलह, और फिर एक बार में चार कटेगा चार एकम चार, टोटल कितना हो जाएगा इक्कीस। वैसे ही इसको देख लीजिए दो सौ छप्पन is to one, four is to one को यूज करके तो कीजिएगा तो एटी फाइव आएगा। ओके, आगे आते हैं हम लोग, तो ये मेथड मैंने नीचे लिख दिया कि फोर इस टू वन से अगर टू दो सौ छप्पन इस टू वन बनाना तो क्या करेंगे दो सौ छप्पन बाई फोर करेंगे, ठीक है, चौसठ आया, चौसठ को फिर डिवाइड करेंगे, चौसठ पे चार करेंगे सोलह आया, फिर सोलह को चार से डिवाइड करेंगे, सोलह बाई चार करेंगे चार आया, फिर चार को चार से डिवाइड करेंगे, चार बाई चार करेंगे वन आया, सबको जोड़ देंगे, चौसठ यहां से आया, सोलह आया, चार आया, एक आया, चौसठ प्लस सोलह प्लस चार प्लस एक कितना हो गया एट्टी फाइव, यहाँ एट्टी फाइव है। ठीक है, इसका एक्सप्लेनेशन मैंने यहाँ कर दिया आपके लिए आसानी से। ये देखिए एक नीचे लास्ट है फोर इस टू वन को यूज करके sixty four is to one बनाना है, तो वैसे ही डिवाइड कीजिए सिंपली ये। और कनेक्ट कैसे करना है ये सबको इस फॉर्म में, जैसे हम लोग बनाया कि फोर इस टू वन बनाना था by using two is to one, तो कितना हो गया तीन लगेगा, तीन कैसे कनेक्ट करेंगे ये कनेक्ट करके मैंने यहाँ दिखा दिया एक। वैसे ही आपको ये सारा चीज अगर पूछा जाए तो कनेक्ट करके दिखाने के लिए आप इस तरह से कनेक्ट करके अरेंज करेंगे कि इतना ही इतना ही आपको Multiplexer यूज हो। जैसे अगर बोला जाए कि सोलह इस टू वन बनाना है by using four is to one, तो कितना Multiplexer कनेक्ट होगा, तो पांच होगा, पांच ही कनेक्ट होगा, लेकिन कनेक्ट होने के बाद इनपुट होना चाहिए कितना उसका सोलह होना चाहिए, आउटपुट कितना होना चाहिए एक होना चाहिए। ठीक है, अरेंज कर लेंगे आराम से, एक बार प्रैक्टिस कीजिएगा अपने आप ये समझ में आ जाएगा आपको, कुछ भी इसमें नहीं है। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.